आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2013, जिसे भारतीय कानून में आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2013 के रूप में जाना जाता है, महिलाओं के अधिकारों की रक्षा में एक महत्वपूर्ण कानून है। यह मूल रूप से बलात्कार और यौन हिंसा से संबंधित कानूनों में सुधार के लिए अधिनियमित किया गया था और इसे देश में महिलाओं के अधिकारों के विकास में एक मील का पत्थर माना जाता है। इस अधिनियम का उद्देश्य बलात्कार और यौन हिंसा की शिकार महिलाओं को प्रभावी कानूनी सुरक्षा प्रदान करना था और साथ ही कानून के कार्यान्वयन में कमियों को दूर करना था। 2013 के पिनारी अधिनियम में कई महत्वपूर्ण बदलाव हुए, जिन्होंने इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। महिलाओं के अधिकारों की सुरक्षा अधिनियम के सबसे महत्वपूर्ण पहलुओं में से है। बलात्कार की पुनर्परिभाषा। अधिनियम ने बलात्कार की परिभाषा को फिर से परिभाषित किया ताकि बलात्कार को महिला पीड़ित की गैर सहमति के अधीन परिभाषित किया जा सके। ये नई परिभाषा बलात्कार को संभोग के लिए सहमति की कमी के आधार पर परिभाषित करती है। नए अपराध भी जोड़े गए हैं। कानून में यौन उत्पीड़न, अश्लीलता, मोबाइल या इंटरनेट के माध्यम से यौन हिंसा जैसे नए अपराध जोड़े गए हैं। इन नए अपराधों के अपराधियों को कठोर दंड दिया जाता है। न्याय की शिकार महिलाओं के लिए सुरक्षा उपाय। अधिनियम में बलात्कार और यौन हिंसा की शिकार महिलाओं को सुरक्षा और संस्थागत सहायता प्रदान करने के लिए कई उपाय किए गए हैं, जैसे विशेष अदालतों की स्थापना, त्वरित सुनवाई प्रक्रिया और गोपनीयता की सुरक्षा। सजा में वृद्धि। कानून ने बलात्कार के लिए सजा बढ़ा दी और बलात्कार के लिए आजीवन कारावास का प्रावधान किया। यह गंभीर अपराधों के लिए मृत्युदंड का भी प्रावधान करता है। मनोवैज्ञानिक सहायता। यह अधिनियम बलात्कार और हिंसा की शिकार महिलाओं के लिए मनोवैज्ञानिक सहायता और पुनर्वास सेवाएं प्रदान करता है, जो उन्हें पुनर्प्राप्ति प्रक्रिया में मदद करती है। इस अधिनियम का उद्देश्य बलात्कार के खिलाफ सख्त कदम उठाना था और समाज में यौन हिंसा और महिलाओं के खिलाफ अपराधों के मामलों में न्याय सुनिश्चित करना। पिनरी एक्ट महिलाओं के लिए एक मजबूत कानूनी सहायता प्रदान करता है, लेकिन यह समाज की कहानी और वास्तविकता का प्रतिबिंब है।